So hey guys, good morning, मेरा नाम है गोरू, मेरे यूटीब चनल में आपका अबड़ से फिर सोगत है दोस्तों, जब भी हम कोई प्रिंटर खड़ते हैं तो उसका रिपोर्ट हमें पता होना चाहिए कि महीने में कितना प्रिंट किया या फिर बहुत लोग को ये भी जनकारी लेना जरूबी होता है कि यार जो मेरा प्रिंटर है मैंने में कितना प्रिंट कर रहा है या फिर मैंने आज कितना प्रिंट किया अपको इस वीडियो में बता हूं कैसे समझ सकते हैं कैसे देख सकते हैं कि आपने कितिना है तक प्रिंट किया है अपने computer से या फिर color फोटो को भी जो भी है सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं तो चलिए मैं चलता हूं अपने printed की तरफ और आपको धिखाता हूं कैसे आपको सेटिंग करके अपना जो रिपोट कंग का सकते हैं तो दोस्तों ये printer और आपको देख रहे हैं पुन कर लहना जैसा कि अब झानती है तो यह नोरमल होना चाहिए ऐसा नहीं कि हैंप कुछ लिखा होना चाहिए कुछ error आ रहा है सा कुछ नी नोर्मल जो इसा दिख रहा है ऐसा दिखना चीए ठीक है अब आपको करना कि यह जो menu दिख रहा है आपको इस menu पर क्लिक कर देना है ठीक उसके बाद करेंगे हाँ पर ऐसा option आ जाएगा network configure और तीसरा है WN reports उसमात फिर से पहला आ गया तो अब उनको पहले वाले पर क्लिक कर देना है ठीक है इस पर आप क्लिक कर देंगे अब बोलो है प्रेस स्टार्ट प्रेस स्टार्ट के लिए अप उनको चीज़ ना वो नीचे है मैं आपको यहां पर बताता हूं देखिए क्या हुआ है अभी तक जितना भी मैंने प्रिंटर लिया है टोटल मैंने अभी 123 प्रिंट दिये है इसमें कलर है फोटो कॉपी सब कुछ है अब यहां पर कलर कोपी भी मैंने तीन दिया है और यह प्रिंट है इसका क्या मतलब यह है कि यह सणसर पेज मैंने कंप्यूटर से कॉपी किये है मतलब प्रिंट की कमांड दिये है और लिच्ट जो लिच्ट अच्छे है यह मतलब मैंने रिपोर्ट निकाले हुए है मतलब कि जो प्रिंटर है प्रिंटर का जो भी मैं रिपोर्ट निकाला हुए उसको बदा था लिच्ट है ठीक है बाइड डिफॉल्ट जो पेज निकलते है यह वह चीज है दोस्तों अब आप समझे गए होंगे कि अपने प्रिंटर का रिपोर्ट कैसे निकाल सकते हो उमिद क